अलो दोस्तो कैसे हैं आप साब मैं एक बाब फिर आपके एक न्यू क्लास लिकर आएं दोस्तो आपको मालू में पिरती दिन डेली में एक न्यू कंटेंट न्यू क्लास के साथ आपके साथ आता हूं दोस्तो आज की जो मारी क्लास हो जाएगी इसमें कंप्यूटर के मिक्स अ Cyber Law में DOS का पूरा नाम क्या है यानि Cyber Law में DOS का पूरा नाम क्या होता है Denial Operating System क्या होता है Denial Operating System DOS का पूरा नाम होता है काया कि इसमें Cyber Law में ठीक है और DOS का फुल फॉर्म भी आप comment box में type करके बताईए ठीक है बढ़ते हैं अपने अगले question की तरब जैसा कि अब अगला question देख रहोंगे Pac-Man नामक प्रिसेद कंप्यूटर किस काम के लिए बनाए गया है देखिए आप लोग class को skip मत करिए क्यूंकि आप लोग क्या करते हैं class को skip करते जाते हैं तो मैं बीच बीच में जो आपको जानकारी question की बारे में थोड़ी बिच्ट्रित जानकार देता हूँ वो आप नहीं ले पाते हैं आप लोग क्या करते हैं class को ने तो skip पर देते हैं नहीं तो first mode पर लगा देते हैं ठीक है तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग class की मेरे साथ आखरी तक बने रहेंगे तो question दूसरा है pacman नामक प्रिशिद कंप्यूटर किस काम के लिए बनाया गया था तो pacman नामक प्रिशिद कंप्यूटर खेल संबंदित के लिए बनाया गया था ठीक है देखते हैं तीसरा question क्या हो जाएगा तीसरा जो मारा question हो जाएगा microprocessor computer किस PD से संबंदित है तो microprocessor जो computer किस PD संबंदित है फिर चतुर्थ PD से संबंदित है किस PD से संबंदित है चतुर्थ PD से देखिए पहले, जो सबसे पहले किसका उपयोग किया गया था तो नरबात ट्यूव का उपयोग किया था यानी बेक्यूम icon को on कीजिए ताकि जैसा ही class में upload करूँ सबसे पहले class का notification आपके पास पहुँच जाए ठीक है बढ़ते हैं अपने चौति question की तरफ चौता question जैसा कि आप स्कीनी पर देख रहोंगे question है हमारा वे memory जो CPU से सीधे संपरक में रहती है कहलाती है वे memory जो CPU से सीधे संपरक करती है वे कहलाती है वे auxiliary memory कहलाती है क्या कहलाती है auxiliary memory कहलाती है हमारा बिल्कुल सही answer हो जाएगा दोस्तो ठीक है बढ़ते हैं अपने अगले question की तरफ हमारे जो question हो जाएगा हमारा question हो जाएगा वे हो जाएगा अपार्थ है संधे प्रिकार को दीखती है जैसा कि आप अ algumas क्लास में बता चुका हो इक बार और और को printer की बारे में समझा दीता हूं तो प्रेंटर को आपको समझ में आ गया होगा आप बढ़ते हैं आंगे की तरफ इसके बात क्या है ग्राफ में इसके बाद के आख्मेंग इब होती है impact printer कौन-कौन से होते हैं एक आप देख रहोंगे character printer एक खुझा आगा line printer ठीक है अब इतना आपको समझ में आगे होगा आप character printer के अंदर देख कौन-कौन से printer होते हैं एक होता है हमारा dot matrix printer एक होता है हमारा आपका clear अब बढ़ते हैं अपने line printer की तरफ अब देखिए line printer कितनी type के होते हैं line printer दो type के होते हैं एक होता है हमारा drum printer एक होता है हमारा chain printer अब ये side का आपका clear हो गया है न impact printer कितने परकार के होते हैं तो impact printer दो प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, एक होता है हमारा Character Printer, एक होता हमारा Line Printer, अब Character Printer के दिने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के होते हैं, एक होज आएगा हमारा Dot Matrix Printer, एक होज आएगा हमारा Daisy Wheel Printer, और हमारा 2s line printer तो line printer के तरहli पर होता है? line printer भी दो परिकार के होते हैं कौन कोन से एक होता है हमारा DRUM-PRINTER एक होता हमारा Churchill-PRINTER यह के लिया लो गया अच्छा अब सबसे ध्यमिकति का printer कौनवा सा होता होता है? दॉस्तों imp Carbonography printer अ कौनवा सा टाइप करने का स्टाइल होता है जो उसका गोल आकार टाइप के उसमें करेक्टर लगे होते हैं घुमते जाती है टाइप होते जाती है ठीक है अब इसके बाद Drum Printer, Drum Printer का आकार ऐसा होता है, ठीक है, Chain Printer उसमें चैन नुमा आकार होता है, ठीक है, इसलिए इनके आकरती के अनुसार इनके नाम को रखा गया, अब ठीक है, इतना Complete होगा आपका Impact Printer के लिए रो गया ना, लेजर प्रिंटर कोई से हो जाएंगे लेजर प्रिंटर हो जाएंगे अब आपको उम्मीदे प्रिंटर सारे क्लियर हो गए होंगे ठीक है सबसे पहले एक बार और मैं आपको जल्ली बता देता हूं उसके वाद laser printer उम्मिद है आपको दूस्तों ये समझ में आ गया होगा ठीक है बढ़ते हैं अपने अगले question की तरव हमारे दुसात्मा क्वेशन हो जागा पेरिफेरल उपकरन का उधारन है तो देखते हैं पेरिफेरल उपकरन का उधारन है तो पेरिफेरल उपकरन का उधारन है तो पेरिफेरल उपकरन का उधारन है कौन सा है प्रिंटर हमारा पेरिफेरल उपकरन का उधारन है आठमा क्वे मिस्टरन को hybrid computer बोलते हैं digital analog दोनों एक जैसे लगते हैं लगते हैं नहीं दोनों जो दोनों को mixture होते हैं एक जैसे काम करते हैं ठीक है इसलिए हमारा ये भी सही हो जाएगा बढ़ते हैं हम अपने norma question के तरब norma question जैसा कि आप इस screen पर देख रहोंगे यानि output देता है ठीक है जितने भी printer है पर सारे के सारे output होते हैं एक बात और आप नूट के लिए जितने भी printer है सारे output देते हैं ठीक है और लेकिन यहाँ पर question क्या है सबसे अच्छी गुणवत्ता का चित्रा लेखन कोन उपन कर तो बढ़ पिलोटर करता है सबसे तेज प्रिंटर कोन सा है सबसे तेज प्रिंटर है हमारा कोन सा laser प्रिंटर और सबसे धीमिकति का प्रिंटर कोन सा है हमारा dot matrix प्रिंटर बढ़ते हैं अपने एगले question जो दसमा question हो जाएगा वे हो जाएगा question है हमारा MS power point में अधिकतम जूम होता है तो MS power point में अधिकतम जूम 400 पृतिसत और minimum जूम 10 पृतिसत होता है ठीक है तो हमारा ये आप note कर सकते है ठीक है ये important question है आपको confuse कर सकते है ये question बार्मा question की तरफ चलते हैं बार माने चीज़िन हो जागा भारत में निरुवथ परम कंप्यूटर किस परकार का computer भारत में इंडुरत परम computer आपको मालूमने चाहिए कि सू debates कि आठाव शूबें आपको मालूम होगा बढ़ते हैं अपने अगले question कि तरफ तेरमा question जो हमारा हुजाएगा भे हुजाएगा आधू ने computer की खोज सर्वे पर्थम कब हुई तो आधू ने computer की खोज सर्वे पर्थम 1946 मुई कब हुई 1946 मुई इसके बाद चाओ तुमा question आप स्क्रीन पर देख रहोंगे question है हमारा आई-सी चिप का विकास किस ने किया तो आई-सी चिप का विकास किस ने किया था दोस्तों जे-स के लिवी ने किया था किस ने किया था जे-स के लिवी किसका विकास आई-सी का फुल फॉर्म क्या होता है integrated circuit, क्या होता है? integrated circuit chip, ठीक है? बढ़ते हैं हम अपने अगली question की तरफ पंदरवा question, question है हमारा computer भासा को वोल किसके लिए उप्य होगी है? तो computer भासा को वोल एक वेवसाइक छेत्रे के लिए उप्य होगी है? किसके लिए उप्य होगी है? तो एक वेवसाइक छेत्रे के लिए कौनसी भासा अच्ची लिवल की भासा है को वड़ ठीक है? तो computer भासा को वड़ एक वेवसाइक छेत्रे के लिए उप्य होगी है देखते हैं अपना खुप्योंma question है हमारा basic computer भाहसा का विकास किस ने किया था तो basic computer भाहसा का विकास john g. kemi ने किया था जोन जी कैमी ने इसका answer है john g. kemi और इसके आंगे देखते हैं basic का फुलपों क्या होता है तो basic का फुलपों होता है beginners all purpose symbolic interaction quotes ठीक है आप इसको नोट कर लिए जी क्योंकि अभी तरक पूछा नहीं क्या है हो सकता है यह आपके exam में पूछ ले तो basic का फुलपों beginners all purpose symbolic interaction course ठीक है बढ़ते हैं अपने सत्त्र में question की तरफ सत्त्रमा question जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहोंगे question है हमारा किसी program का चित्र के रूप में पրदर्सन करना कह यह मानि यह answer बिलकુर हमारा सही हो जाएगा आप इसको नूट कर सकते है important question है इसके बाद आघर्मा question की तरफ चलते है हमारे जा हो जाएगा सबसे कॉमन प्रिकार की स्टोरिश डवाइस है सबसे कॉमन प्रिकार की स्टोरिश डवाइस है तो कौन सी है सबसे कॉमन प्रिकार की स्टोरिश डवाइस तो मेगनेटिक डवाइस कौन सी डवाइस है, magnetic storage device है, ठीक है, यह हमारा answer है, आप चाहे तो उसको नूट कर सकते हैं, जो बार कोडिंग में कितने अक्षर होती है, तो बार कोडिंग में जो अक्षर होती है, यह भी एक क्षर न्यू क्षर ने, पूछी जाने कि इसकी संभाव न बनती है, क्योंकि अभ इसमा question हो जाएगा, वे हो जाएगा, email भेशते समय, संदेश की बिसे सूची के बारे में, पिरती लिभी प्रदसित करती है, email भेशते समय, संदेश की बिसे सूची के बारे में, पिरती लिभी प्रदसित करती है, तो क्या करते है, CC यानि carbon copy, CC का full form आप आज जान लीजिए जो आप लोग email भेजते हैं तो संदेश विशे सूची की बारे में यहाँ पर CC लखा रहता है तो उस CC का full form क्या होता है Carbon Coffee क्या होता है Carbon Coffee हमारा बिल्कुल इसका सही answer हो जाए कि आप चाहें तो इसको नूट कर सकते हैं हम अपने अगले question की तरफ तो पर कर सकते हैं ठीक है दूस्तो बढ़ते हैं हम अपने अगले question की तरफ हमारे जो 22 हो जाएगा हमारा URL का फुल फॉर्म बताई URL फॉर्म तो URL का फुल फॉर्म क्या होता है Uniform Resource Locator क्या होता है दोस्तो Uniform Resource Locator इसके बाद 23 हमारा DOS Operating System होता है तो DOS Operating System एक Single User Operating System होता है इसके बाद 24 में Question आप स्क्रीन पर देख रहा हूं कि Question है हमारा Tread Micro क्या है Tread Micro एक Antivirus है क्या है एक Antivirus आप चाहे तो इसको Note कर सकते है Tread Micro क्या है Tread Micro एक Antivirus है यह हमारा Answer ठीक है बढ़ते हैं हम अपने अगले Question की तरफ जैसा कि आप देख रहा हूंगे स्क्रीन पर अमार जो 25 में Question हो जाएगा वे हो जाएगा हमारा Application Software में फेलने वाली वायरस को क्या कहा जाता है जो Application Software में फेलने वाली वायरस को क्या कहा जाता है Macro Virus कहा जाता है Important Question है प्रिविएस पेपल में आ चुका है Question Application Software में फेलने वाली वायरस को क्या कहा जाता है Macro Virus कहा जाता है आप इसको नोट कर लेजी या इसका Skin Shot ले लेजी ठीक है बढ़ते हैं अपने 26 में Question की तरफ 26 में जो Question हो जाएगा वे हो जाएगा HTML भासा के प्रोग्राम को रन करने के लिए सॉफ्ट्वेर का प्रियूग होता है HTML भासा के प्रोग्राम को रन करने के लिए सॉफ्ट्वेर का प्रियूग होता है तो किस सॉफ्ट्वेर का प्रियूग होता है WordPad का होता है किसका होता है WordPad का होता है HTML भासा के प्रियूग को रन करने के लिए हमको किस software के ज़रे होती है तो wordpad की होती है बढ़ते हैं हम अपने 27 में question की तरफ उम्मीर दोस्तों class आपको पसंदार होगी और आप please class के last तक बनी रही है ताकि मैं आपको और भी जानकारी देता चलू हमारा जो question 27 में हो जाएगा C++ program को execute करने के लिए किस command का प्रियोग करते हैं तो control plus f9 का प्रियोग करते हैं 28 मा question हो जाएगा हमारा जब बहुत से car computer को दिये जाते हैं और उनका processor एक-एक करके उसे क्या कहा जाता है तो उसे batch processor कहा जाता है बहुत से car computer को दिये जाते हैं और उनका processor एक-एक करके होता है तो उसको कहा जाता है batch process mode क्या कहा जाता है batch processing mode कहा जाता है हमारे जोनतीसमा question हो जागा आप देख रहोंगे IP address मुखता कितने प्रकार के होते हैं तो IP address मुखता दो प्रकार के होते हैं कौन-कौन से होते हैं IPv4 और IPv6 होते हैं ठीक है अब IPv4 का आपको size बताना है कितने बिटका होता है और IPv6 का भी आपको size बताना है बे comment box में आप type करके जलू बताएए हमाई जो तीसमा question हो जाएगा बे हो जाएगा प्रोसेसर की processing speed मापने के लिए खालिस्थान का उपयोग किया जाता है जो प्रोसेसर की processing speed को मापने के लिए clock speed का उपयोग किया जाता है इसके बाद 31 जो question हो जाएगा वे हो जाएगा OCR का फुल फॉम बताना है तो OCR का फुल फॉम क्या होता है optical character reader क्या होता है optical character reader इसके बाद 32 question आप इस screen पर देख रहोगे question है वारा लगवक 40,000 micro computer जितनी कार करने वाले super computer की गति को क्या कहते है लगवक 40,000 micro computer जितनी कार करने वाले super computer की गति को क्या कहते है देखते है इसका answer आप लोग नोट कर लीजिए important है देखे इसका answer क्या है mega flop लगवक 40,000 micro computer जितनी कार करने की छमता रखने वाले super computer की गति को mega flop कहा जाता है क्या कहा जाता है mega flop कहा जाता है super computer इत्यादने टकनीकों से less और बड़े बड़े पड़े करने के साथ अती सुक्ष्म गणना यह तिर्ब गति से कर सकती है यह इसका answer है चाहें तो आप इसका screenshot भी ले सकते हैं बढ़ते हैं अपने एक लिए question के तरब हमारे जो 33 मा question हो जाग कौन सा पहला super computer बनाया था अमेरिका company ने क्रेबन बनाया था क्री company ने बनाया था ठीक है लेकिन 1964 में बना cdc-6600 को आम तोर पर पहला super computer माना जाता है जैसे c-more के लिए ने design किया था लगबक एक mega flop से चलाया गया था यह इसका answer है बहुत ही important factors में आप चाहें तो इसको note कर सकते हैं अगर आप इसका screenshot लेना चाहें तो screenshot भी ले सकते हैं ठीक है बढ़ते हैं अपने अगले question की तरफ और उम्मीदा दोस्तों आपकी तयार यह अच्छी चल लेगी क्यूंकि exam बहुत नजदीक है typing पर विसेज ध्यान देजी खास तोर से English की typing पर क्यूंकि Hindi की typing सब qualified कर लेतें English का थोड़ा टफ होता है इसलिए आप लोग English की typing पर भी ध्यान देजी और self study जितना हो सके करिए इसके बाद जो मारा चोंतिसमा question हुई आगा वह हुई आगा personal computer पर सबसे पहले पुस्तक किसने लखी थी यह भी अभी तक पूछा नहीं गया यह question इसलिए important बनता है question है हमारा personal computer पर सबसे पहले पुस्तक किसने लखी थी तो personal computer सबसे पहले पुस्तक टेड लेंसन जो की अमेरिकी सूचना फिर ओद्धो की दर्सना दार्सिनिक और समाज सास्त्री समाज सास्त्री एक है ठीक है उन्होंने 1963 में सब्द hypertext और hypermedia को गड़ा और 1965 में 1965 में उन्ह प्रसनल computer पर सबसे पहले पुस्तक लेजी ती अब आपको इसका answer मिल गया होगा चाहे तो आप इसका screenshot भी ले सकते हैं या आप चाहे तो इसको note भी कर सकते हैं किलास को पुस्त करके ठीक है बढ़ते हैं हम अपने 35 में question की तरफ 35 में question जैसा कि आप स्क्रीन पर देखे कितनी हैं दोस्तों 127 character है ठीक है बढ़ते हैं हम अपने 36 में question की तरफ 36 में question जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहों कि question है हमारा copy और x copy इन अर्थों के समान है copy और x copy इन अर्थों के समान है दोनो file या file का समूं को copy करने के लिए इस्तमाल किया जा सकती है दोनो file या file के समू को copy करने के लिए इस्तमाल किया जा सकता है इसका definition है आप इसको नूट कर लिए क्योंकि यह question पूछी जा सकते हैं new question है बढ़ते हैं हम अपने 37 में question की तरफ दोस्तों आप से request करना चाहूंगा अगर आप हमारे चल्णा पर नए हैं तो please चल्ण को subscribe कीजिए क्योंकि आपके चिपी प्रिनाडी फाइल एक और डिशक पर copy करने के लिए आप किस command का उप्यूक करेंगे तो sys command का उप्यूक करेंगे किस command करेंगे sys command का बढ़ते हैं अपने 38 में question की तरफ अरतिसमा जो question हो जाएगा इन्य लेखित विकल्प दखाई नहीं देता है जब आप start set down किल्क करते है जब आप start set down क्लिक करते है तो क्या नहीं दखाई जिता है log in क्या नहीं दखाई जाए लोग in बढ़ते है अगले question की तरफ हमारे जो 49 में क्वेशन हो जागा MS बर्ड में लेंड स्केप को क्या कहा जाता है MS बर्ड में लेंड स्केप को क्या कहा जाता है तो MS बर्ड में लेंड स्केप को पेज ओरियंटेशन कहा जाता है क्या कहा जाता है पेज ओरियंटेशन कहा जाता है ठीक है MS Word में LandScape को Page Orientation कहा जाता है देखते हैं अपना आज का Last Question हमारे जो आज का Last Question हो जाएगा MS Excel 2007 में Multiple Sheetों से एक sheet में data को संचिप्त और संसारित करने के अनेक्ट करने को किस रूप में जाना जाता है तो Consolid Translating किस में जाना जाता है Consolid Translating ठीक है यहमारे इसका answer हो जाएगा आप चाहे तो इसका screenshot भी ले सकते हैं दोस्तों उम्मीद है आपको Class पसंद आई होगी और प्रती दिन आपके लिए मैं New Class लेका आता हूँ जब तक exam नहीं हो जाता है इसी तरह आपको Mixed Question लाँगा ताकि अब आपकी तैयारी का आपको आंकलन होता चले यह question जो मैं आपके लिए लाता हूँ आप लोग इसमेंसे देखिए आपको कितनी question बन रहे हैं कौनसा आपका इसमेंसे chapter छूटा हुए उसको आप complete करी जो समझ में ना आए आप comment box में type करके मुझसे पूचिए मैं आपके हर question का answer देने के लिए तैयार हूँ, ready हूँ, बस आपसे एक सर्त है आप लोग self study पर भी ध्यान दीजिए ताकि आपका एक ही बार में CPJD qualified हो जाए आज जो student nervous है जो उनको समझ में नहीं आ रहा है तैयार ही कैसे करें, वो भी मुझसे comment box में type करके question पूच सकते हैं, मैं उनको समझाओंगा, ठीक है बस सर्त इतनी है, आप लोग self study कीजिए और हमारे चैनले में नए हैं तो please हमारे चैनले को subscribe कीजिए मिलते हैं अगली के लाज में तब तक किल दोस्तो नमस्कार